प्रणाम गुरुजी।
प्रणाम।
मेरा इसी से मिलता जुलता प्रश्न है कि जैसे हम गुरु पूजा, कई जगह पे गुरु पूजा होता है, तो गुरु पूजा का क्या महत्व है और is there any role of guru puja in attaining salvation?
क्या बोला आपने?
मतलब गुरु पूजा का क्या कोई रोल है मुक्ति या निर्वाण प्राप्त करने में?
एक कुत्ते को भोजन प्रेम से खिलाने में भी मुक्ति और निर्वाण प्राप्त करने का रोल है। गुरु पूजा कर रहे हैं श्रद्धा भक्ति में, तो आपकी इसमें चित्त की शुद्धिकरण होगी। आपको श्रद्धा भक्ति नहीं है तो मत कीजिए, कुछ और करके भी चित्त को शुद्धिकरण कीजिए। ये प्रोसेस है, कोई जरूरी नहीं है कि गुरु को पूजना ही है। ये एक बनाया गया है, ये परंपरा ही है कि हमेशा व्यवहारिक दुनिया में आज अपने गुरु को आप ये नहीं करेंगे तो कल आपके बच्चे आने वाले नहीं सीखेंगे गुरु से। आज आप कुछ करके ऊपर चले जाओगे तो आपको पूरे के पूरे अनुकरण करेंगे लोग, बच्चे, फैमिली, समाज के लोग अनुकरण करेंगे। तो जब हम झुकते हैं तो हमारा आहार अहंकार भी गिरता है, चित्त शुद्ध होता है, मन शुद्ध होता है, हृदय शुद्ध होता है। लेकिन किसी में अकड़पन ज़्यादा है, वो नहीं कर पा रहा है तो भी कोई बात नहीं है, वो अलग रास्ते से पहुंचेगा। मतलब ऐसा कुछ भी नहीं है जिसमें रोल नहीं है आत्मज्ञान तक पहुंचने के लिए। ठीक है, सारी बात चित्त की शुद्धिकरण, पत्रता की बात है। हम मेरी पत्रता हर चीज़ों से बढ़ती जाती है। आप दिल से प्रणाम करते हो, वहीं से प्रणाम करते हो, कोई वहीं से यहाँ नहीं आ पा रहे हैं, वहीं से धन्यवाद करते हैं गुरु। एक्चुअली गुरु को धन्यवाद नहीं करते, वास्तविकता यह है कि वो अपना ही कल्याण कर रहे हैं। वो जितने झुकेंगे वहीं से प्रणाम कर रहे हैं, उनकी पात्रता बढ़ रही है, उनकी भाव शक्ति बढ़ रही है, उनका अहंकार शून्य हो रहा है, उनका चित्त और शुद्ध हो रहा है। कहीं से भी प्रणाम कर ले। जब आप निरोध हो जाएंगे, आप शांत हो जाएंगे, आप में बेचैनी नहीं रहेगी, तो पक्का आप दूसरे को बेचैन नहीं करेंगे, दूसरे को अशांत भी नहीं करेंगे। तो समाज का जो कल्याण, यहाँ अंदर कल्याण हो गया तो समाज का कल्याण अपने आप सब अपने अपने कामों में हाई लेवल के वाइब्रेशन में जिस जगह पे वो काम कर रहे हैं जुड़ जाएंगे, अपने आप वो वाइब्रेशन लगा देंगे। और ये जो समाज हम राम राज्य की जो झंडा गड़ना चाहते हैं, राम का राज्य पहले अंदर प्राप्त कर लो, बाहर अपने आप बन जाएगा। क्योंकि राम का राज्य तो अंदर है, वो हो गया बाहर भी होने लग जाएगा। कल्याण सिर्फ इसी तरह से। मैंने कहा था ना पहला दिन, आप बैठ जाइए, कि चेतना के स्तर बिलो टू हंड्रेड औसत देखा गया according to doctor David Hawkins, और दो सौ से कम मैक्सिमम लोगों के चेतना के स्तर अभी पृथ्वी पर है। इन लोगों के राह ना दिखाई जाएगी, ये खुद को भी नष्ट कर लेंगे, दूसरे को भी नष्ट कर लेंगे। इनका राह कौन दिखाएगा? पढ़े लिखे तो बहुत सारे हैं, लेकिन अंदर सिर्फ पढ़े लिखे होने से नहीं होता है। कितने इंजीनियर डॉक्टर भी बन जाते हैं और टेररिस्ट भी बाद में बन जाते हैं। कितने उदाहरण है ये। लेकिन सभी को होड़ लगा कि मेरा बेटा ये बन जाए, वो बन जाए, वो बन जाए, वो बन जाए। ये तो व्यवहारिक दुनिया है, फुल पोटेंशियल के साथ अपना कर्म करना चाहिए। ठीक है जी।